जो तोड़ने वाली शक्तियां है, जो आतं के बल्बुत्ते सामरज्य खड़ा करने वाली सोच है, वो किसी कालखण में कुछ समय के लिए भले हावी हो जाएं, लेकिन उसका अस्तित्व कभी स्थाई नहीं होता। वो जादा दिनों तक मानवता को दवा कर नहीं रख सकती। ये बात जितनी तब सही थी, जब कुछ आतताई सोमनात को गिरा रहे थे, उतनी ही सही आज भी है। जब बिश्व ऐसी विचार धाराओं से आशंकित है। साथियों, सोमनात तो सदियों से सदा सीव की भूमी रही है। और हमारे यहां सास्त्रों में कहा गया है, शम करोति सह शंकरह। अर्थात, जो कल्यान को, जो सिद्धी को प्रदान करे, वो शीव है। जो विनास मैं भी विकास का बीज अंकुरित करते हैं। सम्हार मैं भी स्रजन को जन्म देते हैं। इसलिए शिव अविनाशी है, शिव अव्यक्त है, और शिव अनादी है। और इसलिए तो शिव को अनादी योगी कहा गया है। इसलिए शिव में हमारी आस्ता, हमें समय की सिमाओं से परे, हमारे अस्त्वित्व का बोध कराती हैं, हमें समय की चुनोतियों से जूजने की शक्ति देती हैं। और सोमनाद का ये मंदीर हमारे इस आत्म विश्वास का एक प्रेणना स्थल है। साथियों, आज दुनिया में कोई भी व्यक्ति इस भग्य सम्रचना को देखता है, तुसे केवल एक मंदीरी नहीं दिखाई देता है। उसे एक ऐसा अस्तित्व दिखाई देता है, जो सेंकडों, हजारों, सालों से प्रेणा देता रहा है। जो मानवता के मुल्यों की गोशना कर रहा है। एक ऐसा स्थल जिसे हजारों साल पहले हमारे रुश्यों ने प्रभास ख्षेत्र यानी प्रकास का ज्यान का ख्षेत्र बताया था। और जो आपकास का ख्षेत्र बताया है।